सो है गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो ये वाला जो डाउट है ये सभी बच्चों का डाउट है। बहुत सारे बच्चों ने इंस्टा पे यही डाउट पूछा है, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट्स में यही डाउट पूछा है और सभी का रिप्लाई मैंने दिया है। लेकिन ये चूँकि बहुत सारे बच्चों का डाउट है, मैंने सोचा अब इस पर एक शॉर्ट वीडियो में अपलोड कर ही दूँ। सो यहाँ पर आप देख सकते हो आयुष कोर्सेज की रजिस्ट्रेशन तीन से सात मार्च तक होगी, लेकिन जिन बच्चों ने पहले ही रजिस्ट्रेशन की है उनको अब रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जिनका नाम प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में आ चुका है, जो एमबीबीएस और बीडीएस के लिए अपलोड हुआ था, उनको यहाँ पर अब कोई भी ज़रूरत नहीं है फिर से रजिस्ट्रेशन करने की। लेकिन यहाँ पर बच्चे पूछ रहे हैं कि हमने तो रजिस्ट्रेशन की थी लेकिन हमने फिफ्टीन हंड्रेड पे उस टाइम नहीं किया था। सो यहाँ पर मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के बारे में बता दूँ कि काउंसलिंग फ़ी जो फिफ्टीन हंड्रेड है ये काउंसलिंग के टाइम पे करनी होती है। जब आप प्रेफरेंसेस देते हो, जब आप चॉइस फिलिंग करते हो, जब आप अपनी प्रेफरेंसेस लॉक करते हो, उसी टाइम फिफ्टीन हंड्रेड पे करना होता है, ना कि रजिस्ट्रेशन के टाइम। रजिस्ट्रेशन के टाइम सिंपली आपको अपनी डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। ये सिंपल सी चीज़ है। रजिस्ट्रेशन में कोई भी फ़ी नहीं है, रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो। लेकिन जो काउंसलिंग फिर होती है, ऑनलाइन काउंसलिंग, जो फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग जैसे एमबीबीएस और बीडीएस का हुआ था, इसी तरीके से आप आयुष कोर्स जिसमें आपका B M S, B M S and B P T है, उसी तरीके से इसका भी यहाँ पर फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग होगा, तो उसी टाइम आपको फिफ्टीन हंड्रेड पे करने हैं। अगर आपने रजिस्ट्रेशन की है, आपका नाम प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में आ चुका है, तो अभी आपको कुछ नहीं करना है सात मार्च तक। सात मार्च के बाद आपका प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकलेगा आयुष कोर्सेज के लिए, उसमें आपका नाम होगा, ऑब्वियसली होगा, क्योंकि आपने पहले ही रजिस्ट्रेशन की है। फिर जब डेट्स निकलेंगी फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए, first round of online counselling के लिए, आयुष कोर्सेज के लिए, उस टाइम आपको प्रेफरेंसेस देने हैं कोर्सेज के लिए। सपोज आप B U M S first course रखोगे, उसके बाद बी ए एम एस, उसके बाद BPT, या जो भी आपकी प्रेफरेंस होगी, और आप कॉलेजेस को प्रेफरेंसेस दोगे, लाइक फर्स्ट कॉलेज पे आप, क्योंकि उसमें भी पाँच छः कॉलेज हैं B U M S, B M S and B P T के लिए, फर्स्ट कॉलेज पे आप रखोगे, जैसे आप जी एम सी श्रीनगर रखते हो एम बी बी एस और बी डी एस के लिए, फिर जी एम सी जम्मू सिक्किम सोरा रखते हो। तो इसी तरीके से जब आप प्रेफरेंसेस दोगे, जब आप चॉइस फिलिंग करोगे, जब आप फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग करोगे, तीनों का नाम सेम ही है, चाहे आप फर्स्ट राउंड बोलो, फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग बोलो, चाहे आप चॉइस फिलिंग बोलो, चाहे आप प्रेफरेंसेस सबमिट करने हैं ये बोलो, उसी टाइम काउंसलिंग के टाइम आपको फिफ्टीन हंड्रेड पे करना है। सो अगर आपने रजिस्ट्रेशन की है एमबीबीएस के टाइम, आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जब आयुष कोर्सेज के डेट्स निकलेंगे फर्स्ट राउंड के लिए, उसी टाइम आपको ये फिफ्टीन हंड्रेड पे करना है।